ओम नमः शिवाय। तंत्र के रचयिता भगवान शिव को मेरा नमस्कार है। आज कुछ ऐसे अनोखे टोने टोटके मैं आपके लिए लेकर आया हूं जो कि आपका बिगड़ा हुआ काम कुछ ही क्षणों में बना देंगे। ये कुछ ऐसी शक्तियां हैं जो कि पारलौकिक हैं, इस दुनिया से परे की शक्तियां हैं ये, जिनको समझना इंसान के बस की बात नहीं, लेकिन इंसानों पर ये राज करती हैं। अगर ये शक्तियां आपके पास आ जाएं तो आप अपना मनचाहा काम चुटकियों में करा सकते हैं। और ये सारे जितने भी टोटके हैं ये काली किताब से आते हैं। अब काली किताब में ये सब कुछ लिखा हुआ है कि इसको कैसे करना है, इन शक्तियों से कैसे बात करनी है, इनको कैसे अपने वश में करना है और अपना जो उल्लू है वो कैसे सीधा कराना है। तो आज मैं आपको कुछ ऐसे गूढ़ रहस्य बताऊंगा, अगर उनको आप अमल में ला ले आते हैं तो आपके बिगड़े हुए काम क्षण भर में बन जाएंगे। सबसे पहले बात करता हूं मोहन की। मोहन के कुछ ऐसे गुप्त मंत्र हैं काली किताब में जिनको एक बार फूंक देने से किसी पर वो रात दिन आपके प्यार में बावरा हो जाएगा। और काली किताब में ज़्यादातर जो मंत्र हैं वो हैं किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए, इसीलिए इसको काली किताब कहा जाता है। काली किताब में वो सारा कुछ है जो आप सोच भी नहीं सकते। कुछ ऐसे मंत्र हैं, कुछ ऐसे तंत्र हैं स्तंभन के कि आपका जो दुश्मन है वो देखते ही देखते बावरा हो जाएगा, पैरालिसिस हो जाएगा, उसे खाट पकड़ लेगा, उठ भी नहीं पाएगा। कुछ ऐसे तंत्र हैं उसमें। तो जिन चीज़ों की मनाही है वो मैं नहीं बताऊंगा, लेकिन vashikaran के, सम्मोहन के, आकर्षण के कर्म जो हैं वो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। उनको करके आप जो है अपने जीवन में वो पा सकते हैं जिसकी कभी आपने कामना की होगी। तो ये जो यंत्र आप देख रहे हैं, इस यंत्र को अष्ट धातु पर बना लीजिए। अष्ट धातु पर बनाकर उस पर अष्टगंध से आपको जहां जहां पर ये यंत्र बना है उसके ऊपर ऊपर अष्टगंध लगा देनी है। लोबान, नवैद सब कुछ आपको आज अमावस्या है, जब भी अमावस्या हो उस रात में कर देना है। इस यंत्र को बनाइए अष्टगंध की स्याही से अष्ट धातु के ऊपर, और फिर उसके ऊपर थोड़ी थोड़ी जो है अष्टगंध छिड़क दें।
ऐसा करते हुए जैसा ये यंत्र बना हुआ है बिल्कुल वैसा ही बनाएं। तो आपको बस क्लीम मंत्र का जाप करना है, एक घंटे या दो घंटे, जितना यथासंभव संभव हो सके आप उतना कीजिएगा। बैठ जाइए एक जगह पर और क्लीम मंत्र का जाप करते रहिए। और ये जो यंत्र आपने अभी बनाया था इसको अपने सामने रखिए। ऐसा करते हुए आपको एक या दो घंटे निकाल देने हैं। इसमें आप एक लाख की संख्या में भी जाप कर सकते हैं, उससे अधिक भी कर सकते हैं। यूँ समझ लीजिए जितना घोट आप इसको देंगे, मतलब जितना इसको आप जपेंगे, उतना अधिक असर आपको दिखेगा। इसके बाद अपने साध्या का नाम इसके पीछे लिख दीजिएगा अष्टगंध से, और इसे किसी ऐसे सुनसान जगह पर रखाइए जहां पर कोई इसे ढूंढ ना पाए। चाहे तो ज़मीन में गाड़ दीजिए, चाहे किसी गुफा में फेंक दीजिए, या फिर कोई ऐसी जगह रखिए जहां पर कि कोई जा ही ना पाए। इसको ऐसी सुनसान जगह पर रखकर आ जाइए और मैं आपको गारंटी देता हूँ अगली अमावस्या तक आपकी जो भी कामना रही होगी, जो भी आपने सोचा होगा, वो सारा कुछ फलित हो जाएगा। ऐसा कीजिए और फिर देखिए, आपको तंत्र का प्रयोग पता लग जाएगा कि तंत्र में कितनी शक्तियाँ होती हैं। इसके पीछे एक बहुत ही विचित्र शक्ति है जो काम करती है। वो सिर्फ आपका ये काम नहीं बनाएगी, आपके मन में जो जो विचार उठ रहे होंगे उनको भी पढ़ लेगी और आपको दिन प्रतिदिन उन विचारों को और प्रबल करती जाएगी और जो जो आप कर सकते हैं, जो जो आप हासिल कर सकते हैं, ऐसे विचार आपको दिखाएगी और उनको आपकी ज़िंदगी में प्रकट भी करेगी। ऐसी कोई कामना नहीं होगी आपकी जो कि पूरी ना हो पाए। ये छोटी सी साधना करने से आपको वो सब मिल सकता है जो आपने कभी सोचा था। मैंने अपने काफ़ी साधकों को ये साधना बताई है और जिस जिसको मैंने ये दी है उस उसको इसका असर बखूबी दिखा है। ये साधनाएं मैं गुप्त रखता हूँ, लेकिन जो इच्छुक है, मैं देख रहा हूँ कि मेरी कम्युनिटी बढ़ रही है और जो मेरे इच्छुक हैं, जो साधक हैं, जो चाहते हैं कि तंत्र का प्रयोग कर सकें, कुछ ऐसा मिले जो कि वास्तविकता में काम करता हो, तो आप ये कीजिए और फिर जानिए कि जो भारत है वो तंत्र का रत्न था। यहाँ पर वो सब पॉसिबल है जो इंसान सोच भी नहीं सकता, क्योंकि अब तक हमारा जो विज्ञान है वो इतना नहीं बढ़ा कि इन चीज़ों को समझ पाए। तो ये कीजिएगा और कितना जल्दी आपको असर दिखा वो मुझे बताइएगा मेरे मोबाइल नंबर पर ट्रिपल नाइन टू एट फोर सोलह पच्चीस व्हाट्सअप कीजिएगा। धन्यवाद।